अपराध, क्राइम, ये शब्द सुनते ही ना हमारे मन में जो है एक भय और एक एक भयावह सी छवि उभरने लगती है। पर क्या वाकई जो अपराधी होता है वही होता है जैसा कि हम सोचते हैं? क्या एक गलती जो है वो पूरी ज़िंदगी किसी की बदल सकती है? क्या सुधार की कोई राह हो सकती है?
न्यू क्रिमिनल लॉज में इसी ह्यूमैनिटेरियन पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखा गया है कि हमारी न्याय प्रक्रिया सिर्फ पनिटिव नहीं बल्कि रिफॉर्मेटिव भी होनी चाहिए।
बिल्कुल, specially for the first time offenders के लिए, ताकि वो फिर से क्राइम को ना दोहराएं और समाज में एक पॉजिटिव योगदान दे सकें।
न्यू क्रिमिनल लॉज में फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स और community service को लेकर क्या प्रावधान है, इस विषय पर जानकारी साझा करने के लिए आज स्टूडियोज में हमारे साथ उपस्थित हैं Adv Dharmender Sharma जी। आप Supreme Court of India में प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं। Welcome to DD Morning Show sir.
Thank you so much, thank you so much ma'am.
Welcome sir, welcome to DD morning show. तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि आज के आधुनिक समय में जो ये न्यू क्रिमिनल लॉज हैं ये कितने कारगर हैं?
ये देखिए बहुत कारगर हैं, क्योंकि इस लॉ के द्वारा जो समाज में अपराधी हैं उनको एक सुधरने का मौका दिया जाता है।
जी। हाँ जी।
पहले अपराधी को सीधी सज़ा होती थी, लेकिन आजकल इस लॉ के मुताबिक उनको पहले सुधरने का मौका दिया जाएगा और जो पहले निर्धारित अवधि की सज़ा होती थी, सज़ा में भी कमी आई है।
अच्छा, ओके।
और इनको जेल ना भेजकर सामुदायिक सेवाएं इनसे करवाई जाती हैं, जैसे कोई पार्क की सफाई, कोई गवर्नमेंट के जैसे हॉस्पिटल्स की सफाई, सीनियर सिटीजन के लिए कार्य करना, ऐसे इनसे काम करवाए जाते हैं ताकि इनका व्यक्तिगत और सामाजिक विकास हो सके।
बिल्कुल।
Sir, first time offenders को लेकर कानूनी व्यवस्था में किस तरह का रुख अपनाया जाता है?
इसमें ये रुख अपनाया गया है जी, क्योंकि फर्स्ट टाइम ऑफेंडर अपराध, हालांकि अपराध अपराध होता है, अपराध छोटा बड़ा कुछ नहीं होता और अपराधी अपराधी होता है, लेकिन कई अपराध ऐसे होते हैं जो परिस्थितियों के अकॉर्डिंग होते हैं। जैसे कई बार ना चाह के भी इंसान से अपराध हो जाता है, उस कंडीशन में इस कानून के तहत उस अपराधी को सज़ा ना देकर उसको सुधरने का मौका दिया जाता है, ताकि सुधर कर वो एक समाज के लिए एक मिसाल बन सके और हमारा अपना व्यक्तिगत पूर्ण रूप से विकास कर सके। इसीलिए इस लॉ का जो पहला पर्पस यही है कि ऐसे अपराधियों को डायरेक्ट जेल ना भेज के उनको सुधरने का मौका दिया जाए।
तो डायरेक्ट जेल ना भेज के थोड़ा सा आप इसे बताएंगे, जैसे आपने कहा हॉस्पिटल्स की सफाई करना और ये सब।
हाँ, हॉस्पिटल की सफाई करवाना, जैसे पार्क पार्क साफ करना, सीनियर सिटीजन्स जो होते हैं उनकी मदद करना, बच्चों की मदद करना, नीडीज की मदद करना, बेसिकली इसका पर्पज यही है सर।
हम्म। ओके।
जी
तो जैसे कि बहुत सारे क्राइम्स होते हैं, तो जो भी फर्स्ट टाइम क्राइम करता है, क्या सभी के साथ नरमी पेश की जाती है?
जी, इसी का यही है, इस कानून का पहला मुख्य जो टारगेट यही है कि जो फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स हैं उनको सुधरने का मौका देना।
अच्छा।
अपराध चाहे छोटा हो या बड़ा हो, एक बार सुधरने का मौका जरूर दिया जाएगा। अगर वो अपराधी दोबारा अपराध करता है तो कानून उसका सख्ती करेगा फिर।
तो इसके अंदर कोई टाइम लिमिट रहती है कि?
यस, टाइम लिमिट होती है, इसकी एक अवधि होती है, लिमिट टाइम के अंदर ये काम करना पड़ता है और इसका कोई वेतन नहीं होता।
अच्छा।
ये एक टाइम पीरियड के अंदर ये सुविधाएं जो से, सामुदायिक सेवाएं हैं as per direction of the court करवाई जाती हैं।
नहीं, मतलब मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, जैसे कि किसी को सज़ा सज़ा ना कहें, अगर एक अवधि होती है कि इस वक्त तक उसको आ, फिर भी मैं कहूँगी सज़ा वर्ड यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन क्या उस वक्त तक उसे यही सामुदायिक जो सा, सेवा जो है सो, सोशल सर्विस उसे करनी पड़ती है?
जी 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 बिल्कुल करनी पड़ती है जी।
ओके।
जी
हम्म।
सर, फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स को जब सज़ा सुनाई जाती है तो जो न्यायाधीश होते हैं वो किन कारकों को ध्यान में रखते हैं सज़ा सुनाते वक्त?
जी, जब उनको सज़ा सुनाई जाती है पहले उसका प्रीवियस रिकॉर्ड देखा जाता है कि क्या इसकी कहीं किसी क्रिमिनल केस में कोई पहले इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है, उसका चरित्र कैसा है, समाज में उसकी छवि कैसी है, इन सब चीज़ों को देखकर उसको सज़ा दी जाती है।
ओके। ओके।
जी।
तो सर अगर किसी ने फर्स्ट टाइम क्राइम किया है और वो हमें लगता है कि मतलब कानून के लिए या हमारे समाज के लिए खतरा पैदा कर सकता है, तो क्या उनके साथ भी उसी तरह की नरमी अ, की जाती है?
हम्म। जी, ये जो हमारा कानून है भारतीय न्याय सुरक्षा संहिता और भारतीय न्याय संहिता, इसका मेन पर्पज़ ही यही है कि पहली बार अपराधी को सुधरने का मौका दिया जाए और अगर नहीं सुधरता तो उसके साथ जैसे कानून व्यवहार करेगा उसके साथ सख्ती से पेश आ जाएगा।
हम्म। तो किसी तरह का डर या नहीं रहता है कि अगर आप जैसे कह रहे हैं कि बाहर वो सफाई कर रहे हैं या कोई भी सोशल सर्विस कर रहे हैं, उस वक्त अगर किसी तरह का कोई क्राइम हो जाए या कुछ, तो इस तरह का कोई मतलब क्या उस टाइम हम्म।
अगर वो क्राइम को रिपीट करता है, अगर वो क्राइम को रिपीट करता है तो उसके साथ सख्ती की जाएगी।
हम्म। तो जिस वक्त वो बाहर होता है, उस वक्त जिस टाइम आप उनसे ये सब चीज़ें करवा रहे होते हैं, तो उस टाइम किसी तरह की कोई कस्टडी या कोई पुलिस या कोई ऊपर?
जी। नहीं, कोई कस्टडी नहीं होती है, उसको कोर्ट की डायरेक्शन के अकॉर्डिंग वो काम करना पड़ता है और उस पर प्रॉपर उस पर नज़रें रखी जाती हैं, गवर्नमेंट ऑफिसर्स के अंडर में उसको सारे काम होते हैं।
अच्छा, ठीक है सब।
ऐसा नहीं उसको बिल्कुल खुला छोड़ देंगे, अगर खुला छोड़ेंगे तो फिर वो दोबारा अपराध करेगा, वो दोबारा अपराध करेगा।
हाँ जी, मैं वो यही जानना चाह रही थी आपसे। बिल्कुल, वो दोबारा अपराध कर सकता है।
जी जी।
जी।
सर, अभी हमने community service की बात करी, तो इसके बारे में हमें और विस्तार से बताएं कि ये किस तरह की सज़ा होती है और कौन से मामलों में जो है ये सज़ा दी जाती है।
सर, ये जो community service की सज़ा है, ये जैसे डिफॉर्मेशन हो गया, पब्लिक प्लेसेस पे कोई ड्रिंक करके बदतमीजी करना, attempt to commit suicide with intention to influence legal authority, या कोई सरकारी कर्मचारी का किसी लीगल एक्ट में इन्वॉल्व होना, इस तरह की के जो सज़ाएं होती हैं उन पे,
हम्म।
जी।
हाँ, उनमें इनको इस इसमें सज़ा दी जाती है उनको।
तो हम ये चाहते हैं कि आप थोड़ा और एक्सप्लेन करके बताइए कि जो कम्युनिटी सर्विसेज होती क्या हैं और ये कैसे काम करती हैं।
कम्युनिटी सर्विसेज होती हैं जैसे अस्पतालों की सफाई करवाना, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को दोबारा से रिपेयर करवाना, या वृद्ध आश्रमों में बूढ़े बड़ों बच्चों के लिए काम करवाना, ऐसी सर्विसेज में सर्विसेज आती हैं।
ओके।
हम्म। और सर, फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स के लिए क्या मैंडेटरी होता है community service की एक निर्धारित अवधि?
बिल्कुल बिल्कुल।
ओके।
You mean सबके लिए जो फर्स्ट टाइम क्राइम कर रहे हैं उनको community service के थ्रू ही मतलब आग।
हाँ, उनको जेल ना भेज के उनसे ही काम करवाया जाता है, इससे जेलों का भी बर्डन कम हो रहा है।
तो जो लोग गंभीर अपराध करते हैं उनके लिए भी यही समुदाय, यही community
जी।
एक्चुअली गंभीर अपराध, मैंने अभी आपको बताया कि अपराध कोई छोटा कोई बड़ा नहीं होता है, लेकिन जब फर्स्ट टाइम ऑफेंडर का जो मेन पर्पज़ है वो यही है कि पहली बार अपराध करने वाले को एक बार सुधरने का मौका अवश्य दिया जाएगा।
सर्विस रहती है? सर अगर पहली बार ही अगर गंभीर अपराध कर दिया जाए तो फिर?
तो उसको फिर कोर्ट अपने तरीके से पनिश करेगी, उसके क्या नाम है उसको, जिस तरीके से वो अपराध करेगा उसी से उसको सजा दी जाएगी फिर वो।
जी।
सर, आप तो आम जनता के बीच काम करते हैं, तो आपको क्या लगता है कि आम समाज जो है वो इस community service की सज़ा को किस नज़र से देखता है?
हाँ जी। बहुत अच्छी तरह से दिखता है। इससे क्या होता है, अपराधी को एक अपने आप को बदलने का मौका मिलता है, क्योंकि सारे अपराधी जन्म से अपराधी नहीं होते हैं, कुछ हालात सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि अपराध ना होते हुए अपराध हो जाता है।
जी। जी।
और हम उनको एक तरीके से ये कानून सुधरने का मौका देता है। उन्हीं के पर्पस के लिए ये कानून बनाया गया है ताकि जो अनजाने में अपराध कर देते हैं ताकि उनको सामाजिक उनका स्ट्रॉन्ग हो सके सामाजिकली।
तो इसमें हम साथ में ये भी जानना चाहेंगे, जैसे न्यू क्रिमिनल जस्टिस लॉज आए, इसमें तो सज़ा का प्रावधान कम है, जैसे आप बता रहे हैं community service है सारी, तो जो जिन लोगों ने पहले अपराध किया हुआ है, जो ये इस न्यू क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम से पहले के जो सज़ा काट रहे हैं, क्या उनके लिए भी किसी तरह की कोई नरमी बरती जा रही है या उनका वही
जी, टू इयर्स तक बेसिकली। देखिए, पहले इसमें ये देखने वाली बात यह है कि जो क्राइम है वो किस नेचर का है, हीनस क्राइम्स है या छोटे मोटे अपराध हैं।
हम्म
अगर छोटे मोटे अपराध है जैसे फर्स्ट टाइम चोरी करना या कोई और छोटे मोटे अपराध करना, उसके अंदर इन फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स में जो कवर्ड होते हैं उनको सुधरने का मौका दिया जाता है।
हम्म
जो हीनस क्राइम्स में हैं उनके लिए इसके अंदर कोई वो नहीं है।
हम्म, तो sir new criminal justice laws की हम बात कर ही रहे हैं, तो इसी के बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे कि ये जो अभी हमारे देश में न्यू क्रिमिनल जस्टिस लॉज लागू किए गए, ये पहले के लॉज से कैसे अलग हैं?
जी, पहले के लॉ से ऐसे अलग है जी। पहले एक जब कोर्ट सजा देती थी ऐसे मुलजिमों को, एक निर्धारित सजा होती थी।
जी। हम्म।
अब इस लॉ के अकॉर्डिंग उनको निर्धारित सजा का वन थर्ड पार्ट जो है जेल में काटना पड़ता है और उसके होने के बाद वो जमानत का अधिकारी हो जाता है।
ओके। ओके।
तो वन थर्ड पार्ट, हाँ।
वन थर्ड पार्ट, अच्छा।
तो ये सभी केसेस पर लागू होगा?
और इसमें एक प्ली बार्गेनिंग का एक सेक्शन होता है जिसके अकॉर्डिंग इनको सजा भी कम दी जाती है।
जी। ओके।
इनका इस कानून का बी एन एस एस और बी एन एस का बेसिक जो मकसद है वो ये है कि अपराधियों को सुधारना और उन्हें पेशेवर अपराधी बनने से रोकना है।
हम्म
ओके और ओके और
जी,
तो
कैसे ये कैसे हो पाएगा?
ये ऐसे हो पाएगा कि ये अपराध, पहले तो ये देखना पड़ेगा कि अपराधी किस कैटेगरी का है, उसका प्रीवियस रिकॉर्ड कैसा है, अपराध जो उसने किया है वो किस कैटेगरी का, बड़ा अपराध है छोटा अपराध है।
हम्म। हम्म।
बड़े अपराधों में कानून अपने तरीके से उनको सजा देगा या कानून के ऊपर डिपेंड करता है। बेसिकली छोटे अपराधों में इस कानून के तहत उनको सुधारने का मौका अवश्य दिया जाएगा और देना चाहिए, जिससे कि उसका व्यक्तिगत और सामाजिक विकास हो सके।
बिल्कुल एक बहुत
जी।
बिल्कुल एक बहुत ही अच्छा नज़रिया है देखने का कि जिन्होंने पहली बार क्राइम किया है, चाहे वो गंभीर हो चाहे एक नॉर्मल क्राइम हो, पर उन्हें एक सुधरने का मौका जो है हमारा जो हमारी जो कानून है वो दे रही हैं।
जी जी जी, मौका दिया है जी, दे रहे हैं सर.
बिल्कुल।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
बिल्कुल, कानून का नज़रिया भी अब बदल रहा है। जहां पहले सज़ा को ही अंतिम समाधान माना जाता था, वहां अब रिफॉर्मेटिव जस्टिस की धारणा भी हमारे न्यायालयों में जगह बना रही है।
बिल्कुल, अभी हमने समझा कि अपराध करना एक गलती हो सकती है, लेकिन अगर इसे सही दिशा में सुधारा जाए तो गलतियों को भी सुधारा जा सकता है।
न्यू क्रिमिनल लॉज में फर्स्ट टाइम ऑफेंडर्स और community service को लेकर प्रावधानों पर जानकारी साझा कर रहे थे advocate Dharmendra Sharma ji. Thank you so much sir DD morning show में आने के लिए।
Thank you ma'am, thank you,
Thank you so much sir DD morning show में आने के लिए।
thank you.